एवरीवन, तो सितंबर का महीना आ चुका है और SSC JE एस्पिरेंट की हालत एकदम टाइट हो रखी होगी। मुझे पता है, चाहे उसने तैयारी एकदम फुल नोच कर रखी हो या फिर अभी उसने तैयारी शुरू करी हो या जॉब के साथ कर रहा है या फिर सेकंड अटेम्प्ट है या फर्स्ट अटेम्प्ट है, कई अलग-अलग तरीके की कैटेगरी के स्टूडेंट सर इस बार SSC JE के अंदर बैठेंगे।
बिल्कुल सर। यस।
लेकिन SSC JE ने आप लोगों को एक तोहफा दे दिया। तोहफा कहूं कुछ लोगों के लिए एक बहुत अच्छी बात है, लेकिन कुछ लोगों के लिए बहुत ही गंभीर लेने वाली बात है।
यस।
लेकिन क्योंकि आप परेशान होते रहते हो इसलिए हमेशा हम लोग आते रहते हैं आपको मोटिवेट करने के लिए और आपको ये बताने के लिए कि एक्चुअली में सही चीज क्या है। और सही चीज सर हर बच्चे को हमेशा पति, पता होती है, लेकिन दिक्कत पता है क्या है, वो भूल जाता है।
बिल्कुल सर। हाँ।
आज मोटिवेटेड हो जाएगा, जबरदस्त तरीके से तूफान उफान ला देगा, ऐसा लगेगा एकदम लहरों को उठा देगा, लेकिन कल वापस से उसी कोने में उसको बैठ जाना है, फिर वापस से उठा, उठाना पड़ता है उसको कि भाई तू उठ जा, कल ही तो तू मोटिवेट हुआ था।
हाँ, बिल्कुल सर। बिल्कुल सर। हाँ। बिल्कुल सर।
तो आज इस वीडियो में हम लोग सिर्फ ये बात करेंगे कि 30 दिन का चैलेंज, चाहे आप कोई सी भी, अ, स्टेज के अंदर हो, चाहे आप फर्स्ट अटेम्प्ट वाले हो या फिर आप, अ, थर्ड या सेकंड अटेम्प्ट दे रहे हो, या फिर आप लोगों ने इससे पहले SSC JE के बारे में सुना ही नहीं था, जॉब के साथ कर रहे हो, उनके लिए काफी अच्छा एक वीडियो होगा, मोटिवेटेड वीडियो रहेगा। मैं ये नहीं कहूंगा कि ये बात आपको पता नहीं है, लेकिन ये बातें आप लोगों को याद दिलाते रहना बहुत ही आवश्यक है।
बिल्कुल सर।
तो सर यहाँ पे हम लोग बात करने वाले हैं the 30 days challenge for SSC JE 2023 aspirants.
बिल्कुल सर।
हर एक एस्पिरेंट इस वीडियो के नीचे SSC JE 2023 आगे टारगेट वाला इमोजी जरूर बना के बताइएगा कि इस बार सर एक सीट मेरी पक्की है। चलिए सर शुरू करते हैं इस वीडियो को बहुत ही सुंदर तरीके से।
एग्जैक्टली सर। बिल्कुल सर।
तो सबसे पहले देखो यहां पर सर अब चार पॉइंट है, कृष्णा सर आपके साथ डिस्कस करेंगे।
बिल्कुल।
चार पॉइंट आप लोगों को पता है, लेकिन कैसे एक दूसरे के साथ कंपाइल होते हैं और एग्जाम की एक्चुअल नीड यही है। चाहे 60 दिन की स्ट्रेटेजी देख लो, चाहे 80 दिन की देख लो, चाहे 90 दिन की, बाद में बेटा 2 मिनट की भी स्ट्रेटेजी आएगी, ठीक है ना।
बिल्कुल सर। बिल्कुल सर।
लेकिन एक्चुअली में फुलफिल नीड और स्किल्स पे काम करना होता है, ठीक है। तो सर प्लीज शुरू करिए इसको।
बिल्कुल सर, हर एक एस्पायरेंट के लिए, चाहे वो फ्रेशर बच्चा हो, चाहे वो जॉब गोइंग हो, चाहे ड्रॉपर हो, जो पहले से तैयारी कर रखे हैं, अभी जो बचे हुए थर्टी डेज है ना, उसमें आपको ये चार चीज ही करना है। लेकिन कैसे करना है ये मैं बताने आया हूं आपको। तो देखिए, need for SSC JE, SSC JE exam का नीड क्या है, तो सबसे पहला स्टेप, और मुझे लगता है बहुत सारे बच्चों ने इसको बेहतरीन अंदाज में कंप्लीट कर रखा होगा, that is lecture completion. Yes, जो आपका सिलेबस है आप सबको पता है, और हम लोगों ने बहुत सारी गाइडेंस दी है आपको जो सिलेबस को कैसे कंप्लीट करना है। यस, तो lecture completion is the first priority. अगर कोई बच्चा ये नहीं किया है, ये नहीं किया है, ये नहीं किया है, यहां कूद रहा है, बोल रहा हूं बहुत बड़ा गल, गलत फहमी में फंस जाओगे बेटा। और अगर यहां पे चले गए ना और केवल यहाँ पे रह गए अटक करके। तो ये तीन स्टेप स्टेप स्किप करोगे और ये तीन स्टेप के कारण आप ऐसे गिरोगे ना, फिर आप उठ नहीं पाओगे, इस बात को याद रखना। तो सबसे पहले क्या करना है, लेक्चर कंप्लीशन करना है, फिर आपको क्या करना है, उसको प्रैक्टिस क्वेश्चन करना है। और हम लोग जब भी आपको लेक्चर कंप्लीट कराते हैं तो आपको डीपीपी देते हैं, आपको क्लास में बहुत सारे क्वेश्चन को प्रैक्टिस करवाते हैं, जिससे कि आपका जो कॉन्सेप्ट लर्न किए हो ना उसको ब्रशअप करना है। यस, और इसके बाद क्या आना है, आपको रिवीजन करना है।
सर एक चीज मैं आपके साथ ऐड जरूर करूँगा कि प्रैक्टिस क्वेश्चन का मतलब ये नहीं होता कि आप हजारों क्वेश्चन लगा रहे हो, आप दस किताबें उठा के ले आए लगाते जा रहे हो, नहीं, क्वालिटी क्वेश्चंस पे काम करें।
बिल्कुल सर, बिल्कुल सर,
अब ऐसे बच्चों वाले क्वेश्चन जो 2007 में 2008 में ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, अगर आप उनके ऊपर अभी भी टिके हुए और खुद को ये समझ रहे हो तीस मार खान, तो वो भी गलत है।
बिल्कुल सर, हाँ बिल्कुल सर,
सच्चाई समझना और एक्सेप्ट करना बहुत आवश्यक है आज के समय पर। तो आपको क्वेश्चन ऐसे करने हैं सॉल्व कि उस एक क्वेश्चन को इतना खतरनाक क्वेश्चन तैयार करो कि आपको उसके आसपास के 10 क्वेश्चन तैयार हो। जैसे हमारी क्लास में हम आपको बताते हैं, एक क्वेश्चन बताते हैं और उसके इर्द गिर्द घूम रहे 10 से 12 क्वेश्चन को हम लोग तैयार करवाते हैं।
एग्जैक्टली सर,
वैसी स्ट्रेटेजी हमेशा आपकी होनी चाहिए। और जब भी कभी आप SSC je की तैयारी कर रहे हो, सोच समझ के करना, रट के नहीं एग्जाम क्लियर होगा। आपको बैठना पड़ेगा एक जगह पर और हमेशा आपके हाथ में पेन पेपर होना ही चाहिए।
बिल्कुल नहीं, एग्जैक्टली।
आप जब भी कभी क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हो, क्वेश्चन जैसे आपने टिक मारा उसके नीचे देखिए, जैसे फॉर एग्जाम्पल आपके सर के कोई सब्जेक्ट है इलेक्ट्रिकल में या मैकेनिकल में, सिविल में, कोई भी सब्जेक्ट है, हर एक क्वेश्चन के साथ में बहुत सारे लॉजिक्स, बहुत सारे कॉन्सेप्ट जुड़े होते हैं। उन कॉन्सेप्ट के ऊपर काम करिए, उन कॉन्सेप्ट को लिखिए, चाहे दस बार लिखोगे वो याद हो जाना चाहिए, क्योंकि क्वेश्चन पूछेगा कहां, अगर वो क्वेश्चन नहीं आया जो आपने पढ़ा तो उसके आसपास घूमने वाला कोई क्वेश्चन मिलेगा।
और बिल्कुल सर, मैं इसमें कुछ ऐड करूँगा क्योंकि ये प्रैक्टिस क्वेश्चन में ना बच्चे बहुत ज्यादा पैनिक करते हैं।
बिल्कुल
तो अब जो है ना इस टाइम पे जो अभी सिचुएशन चल रहा है ना, इसमें इसको कुछ नया क्वेश्चन नहीं पढ़ना है।
बिल्कुल।
एक तो जो क्वेश्चन उसको डीपीपी में हम लोग दिए हैं वो बेहतरीन कलेक्शन है क्वेश्चन का सर, तो उस डीपीपी को अच्छे से प्रैक्टिस करना है, या आपने पहले जहाँ से भी पढ़ा है ना, आपके पास जो क्वेश्चन प्रैक्टिस किया उसी क्वेश्चन को देखना है, न्यू क्वेश्चन नहीं देखना है आपको प्री के लिए।
बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल।
और साथ ही साथ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, ये जो है ना सर, ये लास्ट थर्टी डेज में ना ब्रह्मास्त्र की तरह काम करेगा, क्योंकि बच्चे के माइंडसेट को ना यही ट्रेंड करेगा जो एग्जैक्टली एग्जाम में क्वेश्चन आते कैसे हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल। बिल्कुल।
और ये अगर आप अच्छे से करोगे ना तो यहाँ पे आपको बहुत जबरदस्त बेनिफिट मिलने वाला है। तो ये स्टेप को जब धीरे धीरे करोगे ना तभी आप यहाँ पे अच्छा परफॉर्म करोगे, और यहाँ पे अच्छा परफॉर्म करोगे तो मेरी बात मान लो आप एग्जाम में भी बेहतर ही परफॉर्म करोगे, कोई रोक नहीं पाएगा।
बिल्कुल।
सर ये रिवीजन में क्या बोलना चाहोगे आप सर?
और सर रिवीजन का कॉन्सेप्ट देखो एक ही होता है, मैंने आपको अभी बोला, आप पढ़ रहे थे, जब क्वेश्चन कर रहे थे तब भी रिवीजन ही कर रहे थे, आपने कॉन्सेप्ट पढ़ा, लेक्चर समझा बढ़िया तरीके से, यहाँ कर क्या रहे हो, यहाँ पे रिवीजन ही तो कर रहे हो। क्वेश्चन सामने आया, माइंड में आया कि ये वाला टॉपिक हमने इस क्लास में इस तरीके से पढ़ा था, जैसे उस क्वेश्चन को देखा आपके माइंड ने रिवाइज किया कि मैंने यहाँ पे पढ़ा है और आपने इसको यहाँ अप्लाई कर दिया, एग्जीक्यूट किया उसको। ये भी रिवीजन है, लेकिन ये रिवीजन के बिना आप लोग आगे बढ़ ही नहीं पाओगे। एक्चुअली एग्जाम में क्या आने वाला है, क्वेश्चंस, तो क्वेश्चन बेटा जब आने वाले हैं तो क्वेश्चन के ऊपर ही काम करना पड़ेगा। ऐसे नहीं है कि तुमने लेक्चर देखा, उसको रिवीजन करते रह रहे हो और उसके बाद में तुम टेस्ट देने चले गए, नहीं होगा। तुम लोग प्रैक्टिस क्वेश्चन डायरेक्ट उठा लिए, उससे तुम कॉन्सेप्ट समझने की कोशिश कर रहे हो, बिखरा बिखरा समझ में आएगा? नहीं होगा। तुम डायरेक्टली लेक्चर कंप्लीट कर रहे हो, टेस्ट देने जा रहे हो, नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? रीजन आपको बताता हूं, क्योंकि यहां पे ना ये चीज समय मांगती है। हर एक चीज का ना एक पर्टिकुलर टाइम होता है और हर एक एग्जाम को क्लियर करने के लिए एक पर्टिकुलर स्ट्रैटेजी और टाइम होता है। मैं हमेशा कहता आया हूं, आप लोग एग्जाम की नीड समझें, what are the need of the exam. हालांकि हर एग्जाम की यही नीड्स होती हैं, लेकिन अलग-अलग एग्जाम्स की अलग-अलग तरीके के टाइम मैनेजमेंट नीड होती है। यहाँ पे आपको टाइम मैनेजमेंट भी ध्यान रखना होता है। इस बार तो नेगेटिव मार्किंग भी बढ़ा दी गई है, तो टक्कर का मुकाबला एकदम, तो आपके साथ साथ आपके साथ वाला जो तैयारी आपके साथ बैठेगा एग्जाम के अंदर, वो भी बहुत खतरनाक तरीके से तैयारी करके आया। हो सकता है आपसे भी एक ऊपर करके आया हो तैयारी, उसको भी तो टक्कर देनी है। और टक्कर तब दे पाओगे पहले खुद को टक्कर दोगे। पहले, पहले दिन मैं हमेशा क्या कहता हूं, ऑलवेज हमेशा खुद का कॉम्पिटिटर बनिए। कल लास्ट येस्टरडे तक आप जो थे, टुडे उससे बेहतर करने की कोशिश करोगे, वो सबसे बड़ा कंपटीशन है। और ये कंपटीशन आपका है, किसी दूसरे के साथ नहीं है। तो ये कंपटीशन को आपको पूरा करना पड़ेगा। तो बिना चार, ये चारों जो पॉइंट है ना, ये एक दूसरे के भाई बहन हैं, इनका एकदम सगा रिश्ता है। ऐसे ही आपको ये सात हाथ, अगर इनका हाथ आपने पकड़ लिया इसका, तो इसका हाथ इसने पकड़ रखा है, इसका हाथ इसने और इसका हाथ इसने पकड़ रखा है, तब जाके मंजिल मिलती है। अगर बीच में से किसी का भी हाथ छूटा और तुम्हारा पूरा का पूरा वहां पे साफ हो गया मामला। समझ में आई कहानी? ये है सोच, और ये सोच बेटा तुम सबको पता है कि ऐसे चलना है, और कोई तरीका ही नहीं है। लेकिन फिर भी आप लोग क्या कर रहे हो, आप लोग जा रहे हो गलत दिशा में। अभी भी डेली मेरे पास में, सर हमने ये नहीं पढ़ा है, हम पहली बार पढ़ रहे हैं, क्या सर हम लोग ये उठा लें, क्या सर हम लोग ये वाली टेस्ट सीरीज ले लें, क्या सर हम लोग ये वाले क्वेश्चंस को उठा लें, क्या पीवाईक्यू कर लें डायरेक्ट, सर ये वाले सब्जेक्ट तैयार नहीं हो, क्या पीवाईक्यू कर लें। बेटा ये सोच, ये चीज आप लोगों ने क्या तब नहीं सोची थी जब आपने तैयारी शुरू करी थी? सो प्लीज आप लोग अगर अभी 30 दिन के लिए बात कर रहे हो, सब्जेक्ट कौन से इंपॉर्टेंट है, रीजनिंग कितनी इंपॉर्टेंट है, जीके में मार्क्स कैसे कवर होते हैं, हर तरीके के स्ट्रेटेजिकल वीडियो और पूरे कॉन्सेप्ट के साथ में। हम सिर्फ व्यूज के लिए वीडियोस नहीं बनाते हैं, उनके ऊपर आप जाइएगा, कंटेंट के ऊपर काम करते हैं। साथ में आप लोगों का क्रैश कोर्स चल रहा है। हमारी एक बहुत ही सुंदर सी, बहुत ही एक इंटेलिजेंट बुक हमने लॉन्च की है, उसके थ्रू आप लोग काम कर सकते हैं अपना। उसमें हमने नए क्वेश्चंस फ्रेम किए, ऐसा नहीं कोई पीवाईक्यू या मिलेंगे, उसमें नए क्वेश्चंस आपके लिए फ्रेम किए गए। हर तरीके से आप लोगों का साथ दिया है, पिछले एक साल से एकजुट होकर के आपके लिए काम किया है। तो अगर ये काम किया है बेटा, तभी तो आप हमसे पूछ रहे हो सर क्या करना चाहिए, हम आपको बता रहे हैं। इस वीडियो के नीचे मुझे पता है कई लोग बहुत ही बुद्धिमानी जो लोग हैं इसके नीचे और भी कुछ कमेंट कर सकते हैं कि टाइम वेस्टिंग वीडियो है, ऐसा है, लेकिन हम ये वीडियो उनके लिए नहीं बना रहे हैं, हम ये वीडियो सिर्फ उनके लिए बना रहे हैं जो आज के समय में हताश है, डिमोटिवेट हो गया और वो सिर्फ ये नहीं सोच रहा कि भीड़ से हटके मुझे क्या देखना है, वो सिर्फ भीड़ को देख पा रहा है। सो प्लीज आप लोग इसको समझने की कोशिश करें, इस कॉन्सेप्ट को, क्यों सर, इस कॉन्सेप्ट को समझने की कोशिश करें।
बिल्कुल सर।
And the main thing is lecture completion, Then practice question, क्योंकि आप लोगों को कंप्लीट ये जो लेक्चर आपने कंप्लीट किया इनके साथ में कंपाइलेशन बहुत जरूरी है। देन उसके बाद में रिवीजन, और रिवीजन जब कर रहे हो तो ये एक बार रिवीजन यहाँ कर लिया, फिर दोबारा कंप्लीट रिवीजन यहाँ पे कर लिया, और लास्ट में आ गया बेटा टेस्ट।
बिल्कुल सर।
और टेस्ट के बिना कुछ नहीं है, क्योंकि एग्जाम में रियल जो आपकी मेमोरी जो चेक होगी ना वो टेस्ट से ही होगी। क्यों सर?
और सर बात यह है ना, इस सितंबर में अगर जिस बच्चों ने टेस्ट से भागा, क्योंकि अभी तक भाग रहे थे मुझे पता है सर, बच्चे क्या कर रहे हैं, टेस्ट खोल के बैठ जा रहे हैं और टाइम कंप्लीट भी नहीं हुआ, जितना टाइमर लगा हुआ है उससे पहले ही छोड़ के भाग जाते हैं और उसके बाद उसको देखना भी नहीं, बोलता है सर इतना नंबर है, इतना क्वेश्चन बना, मतलब अपने आप को टाल रहे हो।
हम्म बिल्कुल, हाँ, उससे पहले ही छोड़ रहे हैं। हम्म बिल्कुल,
लेकिन मैं बता रहा हूं बेटा, अब ये सितंबर की आगाज हो चुकी है।
हम्म
आज जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं फर्स्ट सितंबर है, और अगर आप अब आपने टेस्ट सीरीज को छोड़ दिया ऐसे ही, कितना भी पढ़ लोगे ना, कितना भी लेक्चर देख लोगे, प्रैक्टिस कर लोगे, रिवीजन कर लोगे, जब तक आप तक यहां तक नहीं पहुंचोगे ना, तब तक आपको रियल फील नहीं पता पर चल पाएगा जो आपने कितना चीज सीखा है, और जब आप अप्लाई करने जाते हो तो कितना चीजों को अप्लाई कर पाते हो सही ढंग से।
बिल्कुल बिल्कुल, छोड़ना नहीं है यार, लास्ट तक छोड़ना नहीं है, कुछ भी हो जाए कैसे भी हो जाए, लेकिन लास्ट तक छोड़ना नहीं।
बिल्कुल।
चाहे हमें लास्ट देखो, बिना लड़े ही तुम जंग से आ जाओगे ना तो तुम पहले ही हार गए। चाहे तुमने उससे पहले कई बार करते ना लोग कि क्वार्टर खेला, फिर उसके बाद सेमीफाइनल तक गए, लेकिन फाइनल से जाने से पहले ही तुम तबीयत लेके और बैठ गए।
बिल्कुल सर, बिल्कुल।
बहुत सारे ऐसे आईएएस ऑफिसर्स बने जिनकी सर बुरी हालत थी, बहुत ही तबीयत खराब थी।
बिल्कुल सर,
बहुत सारे आईएएस के इंटरव्यूज आप लोगों ने देखे हुए, हमने भी देखे हैं, और वो लास्ट तक सर तेज बुखार के अंदर बैठे रहे, क्योंकि उनको पता है कि they have the will power जिससे वो उसको कर जाएंगे।
बिल्कुल सर,
और आपके अंदर भी वो है, बस वो आग जली रहनी चाहिए। And we are with you यार, हम लोग हमेशा आपके साथ हैं। आप हमारे साथ टेलीग्राम, हमारे ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल पे कनेक्टेड हैं, हम हमेशा उन पे आप लोगों के साथ बातचीत करते हैं, हर एक तरीके से हम आपके साथ कनेक्टेड हैं। Why you are in a great fear, क्यों किस डर में आप जी रहे हो, क्यों टेंशन लेते हो? पूरी engineers wallah की टीम आपके साथ खड़ी हुई है। हम आपके लिए क्रैश कोर्स लेकर आ रहे हैं, उसका कंटेंट देखिए आप। हम आपके लिए पीवाईक्यू लेकर के आ रहे हैं, हम आपके लिए फॉर्मूला बुक लेकर के आ रहे हैं। सब कुछ जो आप लोगों के बता रहे हैं ना, हम आपको दो महीने में when we can do it, we can make it possible, and you are the aspirant जिसके अंदर सारे सब्जेक्ट को अपने इस छोटे से दिमाग में रखने की पावर है। हम तो दो दो सब्जेक्ट लेकर के चल रहे हैं, आप अपने दिमाग में टेक्निकल के बारह से पंद्रह सब्जेक्ट, नॉन टेक का इतने सारे history, geography, economics, civics, culture, ये सब कुछ, करंट अफेयर्स, और आप जी रीजनिंग के कम से कम तीस से पैंतीस टॉपिक्स को आप एक दिमाग के अंदर रख चल रहे हो।
बिल्कुल सर, बिल्कुल।
हमसे बहुत बेहतर दिमाग है आपका। So identify yourself, make it possible, and make your make yourself proud first, then make your parents feel proud.
बिल्कुल sir, बिल्कुल सर।
Okay, तो उम्मीद कर रहा हूं सर ये वीडियो बहुत ही बेहतर रहेगी और आप लोग जितने बच्चे मोटिवेटेड हुए इससे जरूर हमारे साथ में कनेक्ट होएगा कृष्णा सर के pw चैनल में, जिसका सर का ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल है कृष्णा सर pw, आप इस पे ज्वाइन कर सकते हैं, ये फोटो मिलेगा, and you can join with me also.
देवेश सर pw, आप मेरा ये टेलीग्राम चैनल है, आप मेरे साथ यहाँ पे कनेक्ट कर सकते हैं। और ये वीडियो बेटा उन सभी स्टूडेंट के लिए समर्पित है जो स्टूडेंट SSC JE को एक सपना मानते हैं, और सच में आप लोगों का ये एग्जाम हम साथ में मिलकर के इस सपने को पूरा करेंगे। डेफिनेटली मिलेंगे एक और अच्छी वीडियो के अंदर, तब तक के लिए thank you so much, take care, bye bye.
Thank you, thank you so much. गायब।